भारत में ग्राहक अपने लिए टू व्हीलर खरीदने के बारे में सोचें और उनके दिमाग में टीवीएस के टू व्हीलर्स का ख्याल ना हो, ऐसा तो हो ही नहीं सकता, राइट? ऐसे में अगर आपको अपने लिए नई मोपेड खरीदनी हो तो आप T V S XL hundred खरीदना ही पसंद करोगे, ये बात तो तय है। तो खुशखबरी ये है कि कंपनी ने XL100 को BS6 अपडेट के साथ लॉन्च कर दिया है। तो आइए जानते हैं इस खास मोपेड के बारे में डिटेल में, पर उससे पहले हम आपसे सिर्फ एक ही गुजारिश करना चाहेंगे कि प्लीज आप हमारे चैनल NJ Hindi को सब्सक्राइब करके बेल का आइकन जरूर प्रेस कर दीजिए ताकि आप लेटेस्ट ऑटो न्यूज कभी मिस ना करें। बात करें इंजन की तो कंपनी ने XL100 में 99.7 सीसी का इंजन दिया है जो कि फ्यूल इंजेक्शन टेक्नोलॉजी से लेस है। ये इंजन 4.4 एचपी की अधिकतम पावर और 6.5 न्यूटन मीटर का पिक टॉर्क जनरेट करता है। हालांकि इंजन अपडेट के बाद इस मोपेड का पावर आउटपुट तो सेम है, लेकिन कंपनी के दावे के मुताबिक इसकी माइलेज में करीब 15% तक बढ़ोतरी हुई है। वहीं इसका वजन भी 84 केजी से बढ़कर 85.5 केजी हो गया है। टीवीएस की इस मोपेड का इस्तेमाल सामान कैरी करने में बहुत ज्यादा किया जाता है और देश के ग्रामीण इलाकों में ये मोपेड कई लोगों की पसंदीदा टू व्हीलर है। बात करें कीमत में हुए इजाफे की तो BS6 अपडेट के बाद इस मोपेड की कीमत में करीब तीन हजार से साढ़े तीन हजार रुपए तक का इजाफा हुआ है। और अब B S six T V S XL hundred के entry level heavy duty variant की कीमत forty three thousand eight hundred eighty nine रुपए, हेवी ड्यूटी स्पेशल एडिशन की कीमत forty five thousand one hundred and twenty nine रुपए और कंफर्ट वेरिएंट की कीमत forty five thousand four hundred and fifty nine रुपए रखी गई है। तो दोस्तों, आपको टीवीएस की ये हाई माइलेज, लो मेंटेनेंस और किफायती कीमत वाली मोपेड XL100 BS6 कैसी लगी, हमें कमेंट्स में जरूर बताइए। और अगर आपको ये जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिए।